Hello to everyone. In this video we are going to discuss about the cognitive learning, thinking skill, convergent thinking and the divergent thinking. So let's start with the cognitive learning. तो लर्निंग आपके बहुत टाइप्स के हैं, जैसे आपके बिहेवियरल लर्निंग, cognitive लर्निंग। तो देखो बिहेवियरल लर्निंग थ्योरी के अंडर आपके आते हैं पावलोव, स्किनर, जो आप सेकंड सेमेस्टर पे पढ़ चुके हो। तो वहीं पे क्या हो रहा था, हम लोग बिहेवियर से कुछ सीख रहे थे। पर cognitive लर्निंग का मतलब क्या है, देखो cognitive का मतलब होता है it related to your mental process. जब हम लोग अपना दिमाग का यूज करके कुछ चीज़ सीखते हैं, ये सारे आपके cognitive लर्निंग पे आते हैं। cognitive का मतलब ही होता है मेंटल प्रोसेस, और मेंटल प्रोसेस के अंडर क्या क्या आते हैं, आपका प्रोसेसिंग आता है, मेमोरी आता है, रीजनिंग आता है, thinking, अटेंशन, परसेप्शन। जब हम लोग इन सारी चीज़ को यूज करके कुछ चीज़ सीखते हैं उसे हम लोग cognitive लर्निंग कहते हैं। अगर ईजी अगर, अ, लाइन पर अगर समझना चाहते हो तो cognitive का लर्निंग का मतलब होता है जब हम लोग अपना दिमाग को यूज करके कुछ चीज़ सीखते हैं उसे हम लोग कहते हैं cognitive लर्निंग। cognitive लर्निंग का और एक भी डेफिनेशन है, यहीं पे ये बोलता है कि how a human mind work while they learn. Cognitive learning हमको ये बताता है कि जब हम एक ह्यूमन कुछ चीज़ सीखता है तो उसका माइंड कैसे वर्क करता है। Okay, how a human mind work while they learn. Cognitive learning का और एक भी डेफिनेशन है कि जब हम लोग अपना दिमाग को पूरा ब्रेन को इफेक्टिवली यूज करते हैं तभी हम लोग उसे cognitive लर्निंग कहते हैं। When we use our brain effectively we call them cognitive learning. Okay, जब हम लोग अपना पूरा दिमाग को पूरा यूज करके कुछ चीज़ सीखते हैं उसे हम लोग कहते हैं cognitive लर्निंग। तो cognitive learning is the function base, ये कौन से फंक्शन पे बेस्ड है, on how a person process and reason information. तो जब भी हम लोग कुछ चीज़ पढ़ते हैं, साइंस हो गया, मैथ हो गया, तो वो सारा क्या होता है, वो सारा इन्फॉर्मेशन होता है। और जो भी, और जब भी हम लोग कुछ चीज़ पढ़ते हैं तो वो जा, सो वो जो सारा जो इन्फॉर्मेशन है वो एक पर्सन के दिमाग में कैसे वर्क करता है, कैसे प्रोसेस होता है, कैसे रीजन होता है, ये उसी फंक्शन पे ही बेस है। ओके, cognitive लर्निंग कौन से फंक्शन पे बेस है, how a person process and reason information. जब एक पर्सन कुछ चीज़ पढ़ता है, मतलब कोई इन्फॉर्मेशन लेता है, तो उस इन्फॉर्मेशन को कैसे प्रोसेस और रीजन करता है। तो देखो आपका नेक्स्ट है cognitive learning revolves around many factor. Cognitive learning बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंडेंट है। कौन कौन सा वो फैक्टर है, problem solving skill, memory retention, retention, thinking skill, perception of the learn material. तो देखो cognitive लर्निंग जैसे मेमोरी रिटेंशन, अगर आप आज कुछ चीज़ पढ़ रहे हो और दो दिन के बाद भूल जा रहे हो, इसका मतलब जब भी आज आप कुछ पढ़ रहे थे आप अपना पूरा दिमाग यूज नहीं कर रहे थे। अगर आप अपना ब्रेन को इफेक्टिवली अगर यूज करोगे तो जब भी कुछ चीज़ सीखोगे तो वो बहुत टाइम तक आपके दिमाग में रहेगा। रिटेंशन का मतलब ही यही होता है कि आपके दिमाग में कितना देर तक वो इन्फॉर्मेशन रह रहा है। देखना बहुत बच्चे आज कुछ अगर पढ़े होंगे तो दो महीने के बाद में अगर पूछोगे ना तो वो सारा आंसर दे देते हैं। इसका मतलब है उनका जो, अ, cognitive प्रोसेस है वो बहुत ही इफेक्टिव है। वो मतलब है वो लोग जब भी कुछ चीज़ पढ़ रहे हैं बहुत अपने ध्यान से पढ़ रहे हैं, मतलब अपना ब्रेन को पूरा यूज़ कर रहे हैं। thinking स्किल, तो देखो जब भी कुछ पढ़ते हैं तो हम लोग उसे थिंक करते हैं, मतलब सोचते हैं। हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, जब भी हम लोग कुछ चीज़ पढ़ते हैं तो हम लोग उसको थिंक भी करते हैं, मतलब उस इन्फॉर्मेशन के बारे में सोचते भी हैं। ये सारे आपके cognitive लर्निंग के अंडर ही आते हैं। ओके, सो आपका नेक्स्ट पॉइंट है it suggest that with effective cognitive process learning is easier and new information can be store in the memory for a long time. अगर आप अगर अपना दिमाग को इफेक्टिवली यूज करोगे, मतलब with effective cognitive process learning is easier, अगर आप अपने दिमाग को अच्छे से यूज़ करोगे, मतलब इफेक्टिवली यूज़ करोगे, तो जब भी कुछ चीज़ सीखोगे तो वो आपको ईजी लगेगा, मतलब आपका लर्निंग ईजियर हो जाएगा and new information can be store in the memory for a long time. अगर आप अपना दिमाग को लगा के पढ़ोगे, इसलिए तो टीचर बोलते हैं ना कि अच्छे से पढ़ो, ध्यान लगा के पढ़ो, ताकि जब भी कुछ चीज़ आप पढ़ोगे वो आपके दिमाग में बहुत टाइम तक आपके दिमाग में रहेगा। इसीलिए टीचर बोलते हैं कि ध्यान से पढ़ो, ताकि ऐसा ना हो कि आज आप कुछ पढ़ रहे हो और कल तक आप भूल जाओ। इसीलिए टीचर बोलते हैं कि ध्यान लगा के पढ़ाओ, ध्यान लगे मतलब ध्यान लगा के पढ़ो। Okay, on the other hand ineffective cognitive process, अगर आपका cognitive प्रोसेस ठीक नहीं है, अगर इनफेक्टिव है, मतलब अगर ध्यान लगा के अगर नहीं पढ़ रहे हो तो क्या हो जाएगा, आपका लर्निंग में डिफिकल्टी आएंगे, that can be seen any time during the life of an individual. तो देखो इसका एप्लीकेशन क्या क्या है। Cognitive प्रोसेस इन्फ्लुएंस लर्निंग, अभी अभी हम लोग पढ़ रहे थे क्या, cognitive लर्निंग मतलब कैसे हम लोग एक दिमाग को यूज करके सीखेंगे। तो cognitive प्रोसेस किस पे इन्फ्लुएंस है, लर्निंग पे इन्फ्लुएंस है। Then as the child grow they become capable of increasingly more sophisticated thought. जैसे जैसे हमारा एज बढ़ता रहता है, मतलब जैसे एक बच्चा ग्रो करता रहता है तो उसका जो cognitive प्रोसेस होता है, उसका जो थॉट होता है वो और भी सोफिस्टिकेटेड हो जाता है। देन है आपका individual organise the things they learn. अगर हम अपना अगर दिमाग को अगर सही से अगर यूज़ करेंगे तो जितना भी इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग में है वो सारा ऑर्गेनाइज होके रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि साइंस का फॉर्मूला आप मैथ पे लगा दोगे और मैथ का फॉर्मूला साइंस पे। अगर आप अगर ठीक से अगर समझे होगे, मतलब आप जब भी कुछ पढ़ रहे हो अगर ध्यान से अगर पढ़े होगे तो आपके दिमाग में वो मतलब डिसऑर्गेनाइज होके नहीं रहेगा, मतलब वो सारा ऑर्गेनाइज। जैसे बहुत बच्चे फार्मूला का अगर सपोज अगर प्रॉफिट लॉस का अगर कोई फार्मूला पढ़ाए हैं तो वो सारा और कुछ फार्मूले पे यूज़ कर देते हैं। जैसे बहुत बच्चे area of square, area of square का जितना होता है अगर वो उनको पूछोगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल तो दोनों को कंफ्यूज कर देते हैं। अब इसका मतलब क्या है, वो लोग जब पढ़ रहे थे वो ठीक से नहीं पढ़ रहे थे, उनका दिमाग को वो अच्छे से यूज नहीं कर रहे थे। अगर आप अपने दिमाग को अच्छे से यूज करोगे तब आपको समझ में आएगा कि अच्छा एरिया ऑफ जो स्क्वायर होता है इसका ये फॉर्मूला होता है और रेक्टेंगल का जो फॉर्मूला होता है वो दूसरा होता है। मतलब सारा इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में ऑर्गेनाइज होकर रहेगा, कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। ओके, देन है new information is most easily acquired. जब हम लोग अपना दिमाग को यूज करके पढ़ते हैं तो जो भी कुछ नया नई चीज़ सीखते हैं, नई इन्फॉर्मेशन जो सीखते हैं वो ईजीली सीख जाते हैं, मतलब ईजीली हमारे में एक्वायर्ड हो जाता है। When people can associate it with things they have learn, मतलब जो कुछ सीख चुके हैं। देखो अ-, अभी आप क्या, मतलब जो आपके दिमाग में है, अभी आप कौन सा चीज़ पढ़ रहे हो, cognitive लर्निंग, मतलब एक न्यू चैप्टर पढ़ रहे हो, तो आपके दिमाग में जो है ऑलरेडी, ये क्या है, अभी जो पढ़ रहे हो cognitive लर्निंग चैप्टर, ये आपके दिमाग में न्यू इन्फॉर्मेशन जा रहा है। तो ऐसा ना हो कि जो पहले आपके दिमाग में है और जब वो नया इन्फॉर्मेशन आ जा रहा है वो सारा गड़बड़ी हो जा रहा है। अगर आप अपने ध्यान से अगर पढ़े, पढ़े होगे तो वो सारे कन्फ्यूजन नहीं होंगे। ओके।
Individuals control their own learning. अगर आप अपने दिमाग को अच्छे से यूज करोगे, इफेक्टिवली अगर यूज करोगे, तो आप अपनी लर्निंग को खुद भी कंट्रोल कर पाओगे। ओके, मतलब जैसे खुद को भी बोलते हैं ना, learner autonomy, it produces learner autonomy. Then है आपका thinking skill. तो देखो जब भी हम लोग कुछ चीज़ सीखते हैं उसको मतलब थिंक करते हैं, मतलब उसके बारे में सोच के पढ़ते हैं। बिना सोच के आज तक कभी कोई पढ़ा है? नहीं पढ़ा है। तो मतलब जब भी कुछ सीखते हैं तो वो तो तब हम लोग क्या करते हैं, अपना दिमाग को यूज करते हैं और उसके बारे में सोच के पढ़ते हैं। मैथ हो गया, साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, उसके बारे में सोच के पढ़ते हैं। तो जब भी हम लोग कुछ चीज़ सोच सोच के पढ़ते हैं, इसका मतलब है हमारे में एक thinking skill है। अगर आपके पास अगर thinking skill अगर ठीक से अगर नहीं है, मतलब इनफेक्टिव है, तो आप जब भी पढ़ोगे ऊपर ही ऊपर से पढ़ोगे, क्योंकि उसके बारे में आप सोचोगे ही नहीं, तो उसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी नहीं जान पाओगे। इसीलिए सोच के पढ़ो। अकॉर्डिंग टू मोहसिन, मोहसिन के अकॉर्डिंग thinking क्या है? It is an implicit problem solving behaviour. ये बोल रहे थे कि ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग बिहेवियर है, मतलब जब को मतलब जब हमें किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना होता है तभी हम लोग अपना thinking को यूज करते हैं। अकॉर्डिंग टू ग्लीमर, ग्लीमर के अकॉर्डिंग thinking क्या है? It is a problem solving process in which we use ideas in activity. ये भी क्या है, ग्लीमर के अकॉर्डिंग भी thinking skill क्या है? ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग अपना आइडिया को एक एक्टिविटी पे यूज करते हैं। ओके, ये सारा लिखना। ओके, मोहसिन और ग्लीमर के बारे में। तो thinking skill क्या है? Thinking skill are mental process, ये सारे आपके मेंटल प्रोसेस हैं that we apply when we seek to make sense of experience. जब हम लोगों को कुछ सीखना रहता है, मतलब उसको एक्सपीरियंस करना रहता है, तब हम लोग क्या करते हैं, अपना thinking skill यूज़ करते हैं, मतलब उसके बारे पे सोचते हैं। जैसे आप अपने साइंस पे कोई प्रैक्टिकल करते हो, एक्सपेरिमेंट करते हो, तो टीचर जब पहले समझाते हैं कि ऐसे करो वैसे करो, तब हम लोग क्या करते हैं, उसको ध्यान से देखते हैं और अपना thinking skill यूज़ करते हैं, मतलब हम लोग उसके बारे में सोचते हैं फिर प्रैक्टिकल करते हैं। उसका मतलब क्या, बच्चे वहीं पे thinking skill को यूज़ कर रहे हैं ताकि वो चीज़ को वो सीख पाए, मतलब उसको एक्सपीरियंस कर पाए। thinking skill क्या है, आपका मेंटल प्रोसेस है। Okay, that we apply when we seek to make sense of experience. Thinking skill help to do things like solve problem, make decision, ask question. तो देखो thinking skill ये कहाँ कहाँ पे हेल्प करता है। कोई अगर आप डिसीजन ले रहे हो तब हम लोग क्या करते हैं, सोच के करते हैं। इसीलिए जो बच्चे मतलब ज़्यादा सोच के, मतलब पूरा ऐसे हड़बड़ी पे कोई डिसीजन नहीं लेते हैं, थोड़ा अपना thinking skill को पूरा यूज करके जब एक डिसीजन लेते हैं तो उनका डिसीजन में बहुत ही पावर होता है, मतलब उनका डिसीजन बहुत ही अच्छा और एक्यूरेट होता है। इसीलिए जब भी कोई डिसीजन लो तो अपना thinking skill यूज करो, क्योंकि thinking skill यूज करके जब हम लोग एक चीज़ को डिसीजन लेते हैं तो वो अच्छा होता है, वो एक्यूरेट होता है। तो और किस किस पे ये thinking skill हेल्प करता है? सॉल्व प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम है आपके पास, मतलब कोई लाइफ प्रॉब्लम है या कोई पढ़ाई का कोई प्रॉब्लम है, तब हम लोग क्या करते हैं, अपना thinking skill को यूज़ करते हैं, मतलब उसके बारे में सोचते हैं और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। कोई क्वेश्चन अगर हमको पूछना रहता है तभी हम लोग उसके बारे में सोचते हैं कि क्या क्वेश्चन पूछें, ये जो क्वेश्चन हम लोग पूछेंगे ये वैलिड है या नहीं, या ऐसे ही हम लोग जो तो पूछ रहे हैं, तो उसके बारे में सोच के क्वेश्चन पूछते हैं। कंस्ट्रक्ट प्लान, जब भी हम लोगों को कोई प्लान बनाना होता है तब भी हम लोग अपना thinking skill को यूज़ करते हैं, मतलब उसके बारे में सोच के वो प्लान बनाते हैं। इवैल्यूएट आइडिया, अगर आपको कोई आइडिया अगर इवैल्यूएट करना है तब भी हम लोग सोचते हैं। Organise information and create object, वहीं पे भी हम लोग अपना thinking skill को यूज़ करते हैं। ओके, तो जितना याद आया तो एग्जाम पे लिख लेना। Solve problem, decision, question, plan construct करना, यहीं पे हम लोग अपना thinking skill को यूज़ कर रहे हैं। ओके, भी ऐसे तोड़ दो, जैसे यहीं पे आपका हेडिंग है thinking skill, आप उसको तोड़ दो। क्या क्या आया? Thinking and skill. स्किल का मतलब होता है एबिलिटी और thinking का मतलब होता है सोचना। भगवान ने सभी को एक एक thinking एबिलिटी दिए हैं, मतलब ताकि सभी पर्सन सोच सके, क्योंकि thinking एबिलिटी हमारे जीवन में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपके पास अगर सोचने का अगर एबिलिटी ही नहीं है तो आप कुछ भी चीज़ कर नहीं पाओगे, आप अपना कोई अच्छा डिसीजन नहीं ले पाओगे, कोई प्लान कंस्ट्रक्ट नहीं कर पाओगे, कुछ चीज़ सीख नहीं पाओगे। इसीलिए भगवान ने सभी को thinking एबिलिटी दिए हैं। हाँ, ऐसे होता है कि किसी का थोड़ा thinking skill ज़्यादा होता है और किसी का thinking skill थोड़ा कम होता है, लेकिन ये thinking skill सभी के में है। ओके, देखो, thinking skill enable us to integrate each new experience into the schema. ये शायद आप फर्स्ट सेमेस्टर पे पढ़ चुके हो कि स्कीमा क्या है। स्कीमा का मतलब होता है पैटर्न ऑफ थॉट, आपका थॉट पैटर्न कैसा है। और जब हम लोग अपने स्कीमा में कोई नई न्यू एक्सपीरियंस को ऐड करते हैं, that we are constructing of how things are, वहीं से हमको पता चलता है कि ये चीज़ क्या है। देखो ये लाइन को अच्छे से समझो, जैसे आपका पियाजे पे पढ़े थे स्कीमा, स्कीमा का मतलब होता है मतलब आपका थॉट पैटर्न कैसा है। वहीं पे आप एक एग्जांपल भी पढ़े थे कि एक बच्चा जब कुत्ते को देखता है, मतलब एक डॉग को पहले जब देखता है तो वो सोचता है कि जिसका चार पैर है उसी को डॉग कहते हैं। फिर सपोज वो कुछ दिन के बाद एक कैट को देखा, पहले उस किसको देखा, डॉग को देखा, फिर वो बच्चा फिर किसको देखा, कैट को देखा। फिर उसे लगा कि कैट का भी तो चार पैर है, मतलब इसका मतलब है इसको ये भी डॉग है। ओके, फिर बाद पे जब कैट जब उसका जब आवाज़ निकाला, जैसे म्यू म्यू जब निकाला, तब उसको लगा कि अरे डॉग तो बार्क कर रहा था, तो ये कैसे म्यू म्यू कर रहा है, तो इसका मतलब है कैट मतलब अलग चीज़ है और डॉग अलग चीज़ है। फिर वो अपने दिमाग में एक थॉट का पैटर्न बनाता है कि जो भी चार पैर है इसका मतलब ये नहीं कि ये वो सारे डॉग हैं, जो बार्क करता है, जो भौ भौ करता है उसको हम लोग डॉग कहते हैं और जो म्यू म्यू करता है उसको हम लोग कैट कहते हैं। तभी क्या होता है उसके मतलब थॉट पे एक पैटर्न आता है। तो देखो स्कीमा का मतलब होता है जो पहले से ही हमारे दिमाग में है। कैट का जो एक्सपीरियंस था वो आपके में बाद में आया। देखो डॉग को वो पहले उसका एक्सपीरियंस था कि जिसका चार पैर होता है उसे हम लोग डॉग कहेंगे। फिर जब वो कैट को देखा तो कैट क्या था उसके लिए एक न्यू इन्फॉर्मेशन था, उसके लिए ये लगा कि कैट भी डॉग ही है, पर उसको जब बाद में पता चला कि कैट म्यू म्यू कर रहा है तो वो म्यू म्यू क्या है उसके लिए एक न्यू इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद ही उसको पता चला कि नहीं, जो चार पैर होते हैं उसका मतलब ये नहीं कि वो सारे डॉग ही होंगे, जो म्यू म्यू करता है उसको कैट कहेंगे और जो बार्क करता है उसे हम लोग डॉग कहेंगे। तो ये कैट क्या है उसके लिए एक न्यू एक्सपीरियंस था, और जब वो न्यू एक्सपीरियंस उसके पहले वाले थॉट पे इंटीग्रेट हुआ, मतलब ऐड हो गया, तब उसको पता चला कि कैट क्या चीज़ है और डॉग क्या चीज़ है। ओके।
देखो यहीं पे यही बोला है कि इंटीग्रेट, इंटीग्रेट का मतलब ऐड करना, ऐड ईच न्यू एक्सपीरियंस। पहले वो क्या देख रहा था, वो बच्चा डॉग को देखा था, उसके बाद वो कैट को देखा, तो कैट का जो न्यू एक्सपीरियंस था, मतलब वो कैट जो म्यू म्यू किया, वो म्यू म्यू वाला जो एक्सपीरियंस था वो अपने पहले जो स्कीमा था, मतलब जो पहला जो उसका थॉट था कि जो भी चार पैर होते हैं वो सारे डॉग होते हैं, वो न्यू एक्सपीरियंस को अपने थॉट पे वो ऐड किया और वो सोचा कि नहीं, जो म्यू म्यू करता है वो कैट है। मतलब उसको ये पता चला कि we, we are constructing of how things are, कैसा कैसा क्या क्या चीज़ है। ओके, मतलब जो म्यू म्यू है वो कैट है और जो बार्क करता है, जो भाव भाव करता है वो डॉग है। ओके, ये सारा आपके thinking skill के अंडर ही आते हैं। अगर ये बच्चे का अगर thinking skill ही नहीं है, मतलब सोचने का अगर काबिलियत ही नहीं है, तो उसको लगेगा कि डॉग और कैट दोनों ही एक चीज़ है। अगर thinking skill अगर ठीक से हुआ होगा, मतलब उसके दिमाग में अगर ठीक से आया होगा, तभी वो सोचेगा कि अच्छा जो चार पैर है और जो भाव भाव करता है उसको डॉग कहेंगे और जो म्यू म्यू करता है वो कैट, मतलब दोनों को सेपरेट कर पाएगा। वो जो बच्चा जो दोनों चीज़ को जो सेपरेट कर पा रहा है वो thinking skill के वजह से ही कर पा रहा है। अगर बच्चे का अगर thinking skill ही अगर नहीं होगा तो वो दोनों चीज़ को, मतलब कोई भी दो चीज़ हो उसको सेपरेट करके उसको समझ नहीं पाएगा। Okay, it is apparent that better thinking will help us to learn more from our experience. अगर किसी का अगर बेटर thinking skill है, मतलब अगर उसका अगर सोचने का अगर शक्ति अगर बहुत अच्छा है, तो वो जब भी उसके मतलब एक्सपीरियंस हुआ होगा उसको बहुत ही अच्छी तरह से सीखेगा। जैसे बहुत बच्चे होते हैं, मतलब ये जैसे आपका सेकंड सेमेस्टर ख़त्म हो गया तो वो लोग सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले ये सोचते हैं कि इस बार तो मतलब बहुत कम पढ़ाई की, जब सेकंड सेमेस्टर ख़त्म हो जाएगा अभी से हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे ताकि थर्ड सेमेस्टर पे अच्छे मार्क्स आए। पर जब सेकंड सेमेस्टर ख़त्म हो जाता है तो बहुत बच्चे हाँ पढ़ेंगे और कुछ दिन के बाद पढ़ेंगे, ऐसे ऐसे करके पूरा थर्ड सेमेस्टर आ जाता है। मतलब वो लोग अपने एक्सपीरियंस से नहीं सीखते हैं कि उनको जैसे सेकंड सेमेस्टर पे जो मतलब प्रॉब्लम का फेस करना पड़ा था, क्योंकि वो लोग पहले से नहीं पढ़े थे, तो उनको लास्ट टाइम पे उनको बहुत मेहनत करना पड़ा। इसका मतलब क्या, वो लोग अपने एक्सपीरियंस से नहीं सीखे। और अगर किसी बच्चे का अगर thinking skill अगर अच्छा है तो वो क्या सोचेगा, जब सेकंड सेमेस्टर ख़त्म हो गया वो सोचेगा कि नहीं सेकंड सेमेस्टर पे मैं अच्छा नहीं पढ़ा था और लास्ट टाइम में मुझे बहुत मेहनत करना पड़ा तो मैं अभी से पढ़ूंगा। उसका मतलब क्या है, उसका thinking skill बहुत अच्छा है। And to make better use of our intelligence, अगर आपका thinking skill अच्छा है तो आपका जो इंटेलिजेंस है आप उसे अच्छे से यूज कर पाओगे। देन है आपका better thinking will not only enable us to become more successful at learning but will help also equip us for life. Better thinking का मतलब ये नहीं कि जिसका बेटर thinking है वो सक्सेसफुल होगा, इसका मतलब ये भी है, मतलब सक्सेसफुल तो आपको बनाएगा बनेगा, मतलब आपको अपने लाइफ को इक्विप भी करने के लिए हेल्प करेगा। Enabling us to realize our own potential, अगर आपका अगर thinking skill अच्छा है तो आप अपने पोटेंशियल को भी अच्छे से पहचानोगे। जैसे आपका thinking skill अच्छा है तो आप अपना स्ट्रेंथ क्या है, आपका वीकनेस क्या है, आपको सारा पता होगा। And to contribute the development of society, और जो क्या करता है आपके जो सोसाइटी का जो डेवलपमेंट है उसी पे कंट्रीब्यूट भी करता है।
तो पढ़ेंगे convergent thinking. Thinking देखो ये एक टाइप का एक thinking ही है और convergent thinking और divergent thinking दोनों अपने आप में ऑपोजिट है। अगर convergent thinking भी अगर समझ ले तो divergent thinking समझने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। तो convergent thinking जो टर्म है उसको कौन कॉइन किया था? जॉय पर्ल गुलीफोर्ड, ये आपको लिखना है। और क्या है? Convergent thinking divergent thinking का ऑपोजिट है। ओके, यहीं पे देखो लिखा हुआ है ऑपोजिट है। It generally means the ability, convergent thinking की एक एबिलिटी है to give the correct answer to standard question that do not require significant creativity. Okay, ये पॉइंट लिखना। ओके, कि जहाँ पे हम लोग एक क्वेश्चंस का आंसर देते हैं विदाउट यूजिंग क्रिएटिविटी, उसे हम लोग कहते हैं convergent thinking. जैसे आपके सपोज आपका कोई क्वेश्चन आया है एग्जाम पे, what is the area of square. Square शायद सबको पता होगा जिसका सारा साइड सेम होता है। अगर क्वेश्चन पे आया है what is the area of square, तो आप वहीं पे क्या आंसर दोगे? ए स्क्वायर, क्योंकि आप अपने टेक्स्ट बुक पे पढ़े हो कि एरिया ऑफ स्क्वायर होता है ए स्क्वायर। तो यहीं पे आपको ज़्यादा कोई क्रिएटिविटी दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप जो पढ़े हो उसको थोड़ा भी अगर रिकॉल कर लोगे, मतलब थोड़ा याद कर लोगे कि क्लास पे क्या पढ़ाई हुआ था, बुक पे क्या लिखा हुआ था, तो आपको याद आ जाएगा कि area of square A square होता है। तो जब भी हम लोग किसी क्वेश्चंस का आंसर देते हैं विदाउट यूजिंग क्रिएटिविटी, उसे हम लोग कहते हैं convergent thinking. मतलब थोड़ा सा भी अगर रिकॉल कर लिए तो उस क्वेश्चन को आप आंसर दे पाओगे, उसे हम लोग कहते हैं convergent thinking. Okay, for instance in most task in school और standardise multiple choice test for intelligence. जब भी हम लोग कोई एमसीक्यू देते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का टेस्ट देते हैं, स्कूल का कोई अगर टेस्ट देते हैं, तो वहीं पे हम लोग convergent thinking करते हैं। क्योंकि स्कूल पे क्या होता है, क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं जो हमको ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है, उसी से ही क्वेश्चंस आते हैं। तो हम लोगों को वहीं पे ज़्यादा कोई क्रिएटिविटी दिखाने का ज़रूरत नहीं है। जैसे साइंस का कोई क्वेश्चन आया है तो जो पढ़ाए रहते हैं हमारे टीचर वो हम लोग लिख लेते हैं। वहीं पर हम लोग अपना मतलब ज़्यादा अपना दिमाग को चारों तरफ नहीं दौड़ाते हैं कि इसका क्या आंसर होगा, इसका मतलब थोड़ा भी अगर रिकॉल कर लिए कि क्या लिखा हुआ था, क्या पढ़ाई हुआ था, तो आप उसका आंसर लिख पाओगे। तो जहाँ पे भी जिस क्वेश्चंस को हम लोग आंसर देते वक्त अपना क्रिएटिविटी यूज नहीं करते हैं और थोड़ा सा भी जहाँ पे हम लोग रिकॉल करके उस क्वेश्चंस का आंसर दे देते हैं, उसे हम लोग कहते हैं convergent thinking. और ये आपके ज़्यादातर स्कूल टेस्ट पे हम लोग होता है, जब एग्जाम देते हैं स्कूल का कोई एग्जाम, वहीं पे हम लोग अपना convergent thinking यूज़ करते हैं, क्योंकि जो पढ़ाया जा चुका है उसी से ही क्वेश्चन आता है, वहीं पे हमको कोई ज़्यादा कोई क्रिएटिविटी दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे आपको अगर सपोज क्वेश्चन आया साइंस का है कि फोटोसिंथेसिस कहाँ पे होता है, प्लांट पे होता है या एनिमल पे होता है, तो देखो वहीं पे ज़्यादा आपको कोई क्रिएटिविटी दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप क्योंकि आपको भी पता है कि फोटोसिंथेसिस प्लांट पे ही होता है, तो आप डायरेक्टली लिख दोगे कि फोटोसिंथेसिस ऑकर्स इन प्लांट, तो वहीं पे आपको कोई क्रिएटिविटी दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है। और आपके एमसीक्यू पे भी वही होता है, क्योंकि एमसीक्यू पे भी हमारे चार या पांच ऑप्शंस रहते हैं और वहीं पे हमको एक टिक करना होता है, तो जो पढ़ाया हुआ रहता है वहीं से ही क्वेश्चंस आए रहते हैं। देन देखो, convergent thinking is the type of thinking that focuses on coming up with single well established answer to a problem.
जब भी प्रॉब्लम यहीं पे आप क्वेश्चंस को याद करो, जब भी कोई क्वेश्चंस आता है और हम लोग मतलब फोकस किस पे करते हैं, एक सिंगल वेल एस्टेब्लिश आंसर पे। मतलब ऐसा नहीं कि अगर क्वेश्चंस अगर आया है कि what is the area of square तो फोर ए होगा या ए स्क्वायर होगा, ऐसा हमको दिमाग का दौड़ाने का कोई ज़रूरत नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, एक सिंगल वेल एस्टेब्लिश आंसर हम लोग ही दे देते हैं, उससे हम लोग कहते हैं convergent thinking. ये क्या है, एक टाइप का thinking है। It is the most effective in situation where an answer readily exist. तो देखो ये कौन से सिचुएशन पे इफेक्टिव है, जहाँ पे आंसर पहले से ही एग्जिस्ट है। जैसे आपको हम लोग मतलब पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस प्लांट पे ही होता है और एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला ए स्क्वायर ही होता है। मतलब जहाँ पे आंसर ऑलरेडी एग्जिस्ट है वहीं पे ही हमारा convergent thinking आता है। And simply needs to be either recall और worked out through decision making strategy. मतलब थोड़ा सा भी अगर हम लोग रिकॉल कर दिए या उसके पे थोड़ा अगर काम कर लिए, मतलब थोड़ा अपने एग्जाम पे जैसे आपका क्वेश्चन आया है एरिया ऑफ स्क्वायर, तो अपना थोड़ा भी अगर दिमाग थोड़ा देखोगे कि क्या पढ़ाई हुआ था, क्या लिखा हुआ था बुक पे, थोड़ा भी अगर मतलब दिमाग को अगर यूज करोगे, मतलब थोड़ा रिकॉल भी अगर कर लिए तो आपको आंसर मिल जाएगा। वहीं पर आपको ज़्यादा कोई सोचने का कोई ज़रूरत नहीं होता है, मतलब वहीं पर कोई आपको क्रिएटिविटी दिखाने का कोई ज़रूरत नहीं है। Convergent thinking is used as a tool in creative problem solving. When an individual is using creating critical thinking solve to solve a problem, they consciously use standard or probability to make judgment. This contrasts with divergent thinking. ये divergent thinking का पूरा ही उल्टा है, where judgment is deferred while looking for and accepting many possible situation. तो देखो यहीं पे क्या होता है, divergent thinking पे आपका एक प्रॉब्लम होता है और आप बहुत सारे सॉल्यूशन निकालते हो। मतलब जैसे आपका अब कोरोना आ गया था, तो देखो कोरोना के बारे में किसी को भी नहीं पता था कि ये बैक्टीरिया है या वायरस है। फिर लोग ऐसे मतलब जब ये कोरोना वायरस आया तो लोग जो साइंटिस्ट थे बहुत सारा मतलब सॉल्यूशन निकाले कि आप हर दिन काढ़ा पियो आपको कोरोना नहीं होगा। कोई कोई बोले आप धूप पे ज़्यादा रहो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ज़्यादा एसी मतलब कूलिंग एरिया पे ज़्यादा मत रहो आपको कोरोना नहीं होगा। बहुत लोग मतलब बहुत टाइप का सॉल्यूशन निकाले। वहीं पर क्या किए, divergent thinking हो रहा था, मतलब एक प्रॉब्लम का बहुत सारा सॉल्यूशन दे रहे थे साइंटिस्ट लोग, तो वहीं पे आपका divergent thinking. तो देखो divergent thinking पे आपका क्रिएटिविटी यूज हो रहा है, पर convergent thinking पे आपका क्रिएटिविटी यूज नहीं हो रहा है। जैसे आपका क्वेश्चन आया था एरिया ऑफ स्क्वायर, तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या ऑलरेडी आप अपने बुक पे पढ़ रहे हो, बस आपको थोड़ा अगर याद कर लिए तो एग्जाम पे आप लिख पाओगे कि area of square equals to A square. वहीं पे आपका कोई भी क्रिएटिविटी यूज नहीं हो रहा है। पर divergent thinking पे क्या हो रहा है, आप एक प्रॉब्लम का बहुत सारा सॉल्यूशन निकाल रहे हो। ओके, तो शायद आपको divergent और convergent का जो बीच का जो डिफरेंस है वो आपको मतलब पता चल गया। तो देखो divergent thinking is a thought process और method use to generate creative idea. मतलब जहाँ पे हम लोग अपना क्रिएटिविटी यूज करते हैं और एक प्रॉब्लम का बहुत सारा सॉल्यूशन, मतलब उस प्रॉब्लम का बहुत सारा आइडिया हम लोग निकालते हैं by exploring many possible situation. मतलब उस प्रॉब्लम का हम, का हम लोग बहुत सारा सॉल्यूशन निकालते हैं।
जैसे ये आपका प्रॉब्लम है तो बहुत सारा मतलब सॉल्यूशन निकालेंगे, ये आपका divergent thinking है। पर convergent thinking का मतलब क्या हो गया है, मतलब हम लोग एक सिंगल एक आंसर देंगे, मतलब ये आपका सपोज आंसर है, मतलब बहुत सारा मतलब जैसे बहुत सारा क्वेश्चन है, हम लोग एक वेल एस्टैब्लिश्ड सिंगल आंसर निकालेंगे। जैसे आपके स्कूल पे मतलब कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो टीचर्स जो आपके जो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं वो सारे मिल के एक उस प्रॉब्लम का एक सिंगल आंसर निकालते हैं। उसका मतलब क्या है, वो convergent thinking कर रहे हैं। मतलब जहाँ पे हम लोग एक सिंगल वेल एस्टैब्लिश्ड आंसर को लिखते हैं या उसके बारे पे सोचते हैं उसे हम लोग कहते हैं कन्वर्ज। देखो नाम से पता चला है कन्वर्ज हो रहा है, मतलब एक जगह पे एक पॉइंट पे आके मिल रहा है। और डाइवर्ज आप अपने मतलब डेली लाइफ पे भी यूज करते हो कि डाइवर्ज हो रहा है, divergent. divergent मतलब एक सिंगल पॉइंट से बहुत सारा आपका सॉल्यूशन निकल रहा है। तो देखो यहीं पे लिखा हुआ है, after the process of divergent thinking has been completed, ideas and information are organise and structure using convergent thinking. तो देखो divergent thinking होने के बाद जैसे कोई प्रॉब्लम आ गया, ओके, आप उसका बहुत सारा सॉल्यूशन निकाले। जैसे आपका कोरोना आ गया तो साइंटिस्ट लोग बहुत सारा वैक्सीन के बारे पे बोले कि ये लगा दो, ये लगा दो, फिर क्या किए तो देखो सारा तो वैक्सीन तो नहीं लग करवा सकते ना, तो वो लोग फिर क्या किए, वो सारे आइडिया को मिला के कि कौन सा अगर वैक्सीन देंगे तो वो लोगों को काम भी देगा और वो अफोर्डेबल भी होगा। फिर वो लोग दो ही वैक्सीन निकाले, कोविशील्ड एंड आपका कोवैक्सीन। मतलब फिर वो सारा जो आइडिया था उसको फिर कन्वर्ज करके एक सिंगल वेल एस्टैब्लिश्ड आंसर पे आए वो लोग। तो जब भी divergent thinking होता है, divergent thinking होने के बाद फिर convergent thinking होता है, क्योंकि तो देखो एक प्रॉब्लम का हम लोग सारा सॉल्यूशन यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो पॉसिबल नहीं है। जैसे आपको स्कूल पे भी कोई प्रॉब्लम हो गया है तो जितना भी सॉल्यूशन निकाले वो सारे सॉल्यूशन को आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं, तो आपको एट लास्ट पे मतलब एंड पे आपको सिंगल ही आपको सॉल्यूशन निकालना है। तो divergent thinking होने के बाद भी फिर एट लास्ट पे आपका convergent thinking ही होता है, क्योंकि सारे प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हो। तो देखो developing developing one divergent thinking skill is thought to enhance creativity. अगर आपके अगर किसी मतलब बच्चों पे अगर divergent thinking skill को डेवलप करना चाहते हो, इसका मतलब है is thought to enhance creativity, इसका मतलब आप उसके क्रिएटिविटी को इम्प्रूव कर रहे हो। जैसे आपके स्कूल पे भी बहुत सारे ऐसे कंपटीशन होते हैं जहाँ पे टीचर आपके divergent thinking skill को इम्प्रूव करना चाहते हैं। जैसे हम लोग मेरे स्कूल पे हुआ था, ऐसे सभी बच्चों को ऐसे पांच पांच ऐसे रंगोली कलर दे दिए थे, मतलब जैसे वाइट येलो मतलब ऐसे ही पांच ही कलर दिए थे, और वहीं पे बोले थे कि इसी पांच कलर से आ, मतलब सारे बच्चे different different type of rangoli बनाओ। तो कोई कोई बच्चे इतना मतलब ऐसे थे कि वो लोग सोचते थे कि पांच कलर से क्या होगा रंगोली, तो वो लोग ऐसे जनरली ऐसे रंगोली बनाए थे। पर कुछ कुछ बच्चे थे मतलब पांच कलर मिला मिला के मतलब इतना सुंदर वो लोग रंगोली बनाए थे। इसका मतलब क्या, पांच कलर है, मतलब पांच कलर है, पर उसको वो लोग बहुत सारा सॉल्यूशन मतलब बहुत सारे वे पे उसको सोच कर रख के वो रंगोली बना रहे हैं। इसका मतलब क्या, मतलब divergent thinking कर रहे हैं। अगर टीचर अगर ऐसे बोले रहते कि तुम बहुत सारा कलर यूज भी कर सकते हो और पर आपको रंगोली अच्छा बनाना है, वहीं पे इसका मतलब है वहीं पे कोई divergent thinking नहीं आ रहा है। पर आप अगर ऐसे लिमिट कर दोगे कि सिर्फ पाँच या सिर्फ पाँच या तीन कलर से कोई रंगोली बनाओ, उसका मतलब क्या, बच्चा क्या करेगा, उस तीन कलर से कैसे अच्छा अच्छा बनाएगा। फिर कोई कोई बच्चे क्या कर रहे थे कि दोनों कलर को मिक्स कर दे रहे थे, फिर कुछ कुछ क्या कर रहे थे वो शेडिंग करके, मतलब तीन कलर के पे वो लोग बहुत सारे वे पे सोच रहे थे कि कैसे ये तीन कलर से एक न्यू टाइप का कोई रंगोली बनाए जो बहुत अच्छा भी दिखता होगा और वो इम्प्रेसिव भी हो। तो यहीं पे क्या हो रहा था, आपका divergent thinking हो रहा था। Creativity can be seen as an ability to retrieve and connect disparate concept store in the long term memory system. तो यहीं पे ये बोला है कि क्रिएटिविटी कहाँ पे can be seen as the ability to retrieve and connect disparate concept store in the long term memory system. जब हम लोगों को कोई चीज़ सीख मतलब सोचना रहता है, जैसे आपका कोई प्रॉब्लम हो गया और उसका हम लोगों को सॉल्यूशन निकालना होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, हमारे मन में जो जो भी कॉन्सेप्ट है वो सारे को लिंक कर देते हैं और उसका प्रॉब्लम हम लोग सोचते हैं। जैसे आपका जैसे कोरोना आ गया तो साइंटिस्ट के दिमाग में जो कुछ भी था, मतलब जो उनके मन में कॉन्सेप्ट था कि कोरोना पहले उनको जब पता चल गया कि वायरस है, तो वो फिर क्या किया, एक वायरस के कॉन्सेप्ट पे जो जो है, जैसे आपका आरएनए होता है, डीएनए, तो वो लोग फिर मतलब कंसेप्ट को लिंक करके अपना क्रिएटिविटी को क्रिएट किए। देन है आपका concept are connected in our brain in semantic network, ये आप ऑलरेडी सेकंड सेमेस्टर पे पढ़ चुके हो। Divergent thinking is found among people with personality traits such as curiosity, willingness to take risk and persistence. तो divergent thinking कौन कौन सी पीपल पे होता है, अगर किसी का अगर divergent thinking है तो उसका पर्सनालिटी कैसा होगा, वो, वो जो भी पर्सन का divergent thinking बहुत अच्छा रहता है वो बहुत ही क्यूरियोसिटी होगा। अगर कोई लड़का या लड़की आपकी क्लास पे कोई है जो बहुत ही क्यूरियोसिटी है, मतलब उसके मन में बहुत ही जिज्ञासा होता है, मतलब कुछ बच्चे को आप देखे हुए होंगे, अगर कोई भी मतलब कुछ चीज़ पढ़ा रहे हो ना, बहुत वो लोग मतलब क्यूरियोसिटी से वो लोग सीखना चाहते हैं, मतलब उसके बारे में आपको क्वेश्चंस पूछेंगे और क्या न्यू इन्फॉर्मेशन है वो जानने के लिए कोशिश करेंगे, मतलब हर चीज़ पे अपना दिमाग को दौड़ाते हैं। उसका मतलब क्या है, वो बच्चा का divergent thinking बहुत ही इफेक्टिव है। ओके, और कैसे पहचानोगे कि किसका divergent thinking अच्छा है? विलिंगनेस टू टेक रिस्क, मतलब जो अपने लाइफ पे थोड़ा रिस्क लेने के लिए मतलब इच्छा करते हैं, विलिंगनेस मतलब इच्छा रखते हैं, उसका मतलब क्या है, उनके में divergent thinking बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है। एंड द परसिस्टेंस मतलब अपने जो काम है उस पर वो दृढ़ रहते हैं, मतलब पूरा डटे रहते हैं, इसका मतलब है उनका divergent thinking बहुत ही अच्छा है। तो देखो divergent thinking is found among people, तो ये कौन कौन से पीपल पे ये देखे जाते हैं, विथ पर्सनालिटी, जो पीपल के पर्सनालिटी पे क्यूरोसिटी होगा, विलिंगनेस टू टेक रिस्क मतलब वो लोग रिस्क लेने की इच्छा रखते होंगे, एंड परसिस्टेंट, वो लोग ही मतलब उनके में ही ये divergent thinking इफेक्टिवली रहता है।
देन देखो यहीं पे आपका है, ये वाला डायग्राम आप कर लेना। देखो divergent thinking पे क्या हो रहा था, एक प्रॉब्लम था और उसका हम लोग बहुत सारा सॉल्यूशन निकाले थे। एस ओ एल का मतलब होता है सॉल्यूशन, यहीं पे जगह नहीं हुआ सिर्फ इसलिए मैं S O L S O L लिख दी। मतलब एक प्रॉब्लम का हम लोग बहुत सारा सॉल्यूशन निकाल रहे थे, ऐसे ऐसे हो रहा था ना divergent thinking पे, चारों तरफ फैले हुए रहते हैं। तो जहाँ पे चारों तरफ फैले हुए रहते हैं उसका मतलब है divergent thinking. और convergent thinking मतलब ऐसे, मतलब चारों तरफ से हम लोग एक सिंगल वेल एस्टेब्लिश्ड आंसर निकालते हैं। तो यहीं पे आपका है convergent. ओके, देखो और एक डायग्राम है, इसको भी आप बना सकते हो दोनों, मतलब जो भी आपको अच्छा लगे आप एग्जाम पे बना सकते हो, टाइम है तो दोनों बना लेना। ओके, तो उसने देखो divergent thinking पे क्या हो रहा था, हम लोग एक सॉल्यूशन का बहुत सारा प्रॉब्लम, सॉरी एक प्रॉब्लम का हम लोग बहुत सारा सॉल्यूशन निकाल रहे थे, मतलब बहुत सारा आइडिया निकाल रहे थे। पर convergent thinking पे क्या है, बहुत सारे आइडिया का हम लोग सिर्फ एक ही आंसर निकाल रहे थे। ओके, मतलब यहीं पे बहुत सारे आइडिया को यहीं पे एक सिंगल आंसर पे उसको फिनिश कर दे रहे थे, ख़त्म कर दे रहे थे। ये वाला आपका convergent thinking है। देखो यहीं पे और एक लिखा हुआ है कि divergence is typically signified by the capacity to produce many or greater number of complicated or complex idea. Divergence का मतलब होता है जब हमारे में कैपेसिटी होता है to produce more number of complex, complicated और कॉम्प्लेक्स आइडिया। जब हम लोग एक सिंगल आइडिया से बहुत सारे आइडिया निकालते हैं, मतलब एक सिंगल आइडिया है वहीं से हम लोग बहुत सारे आइडिया निकालते हैं, उसे हम लोग कहते हैं divergence. Okay, in divergence thinking a single question returns multiple answer. एक सिंगल क्वेश्चन का बहुत सारा आंसर्स होता है and though the answer vary considerably depending on the person. और जो आंसर है वो आपके पर्सन पे ही डिपेंड करते हैं और सारे आंसर को हम लोग इक्वल वैल्यू देते हैं। जैसे आपका कोई प्रॉब्लम आ गया, मतलब आपके स्कूल पे या आपके लाइफ पे कोई प्रॉब्लम आ गया है, तब हम लोग, जब हम लोग मतलब उस, उस प्रॉब्लम का बहुत सारा सॉल्यूशन निकालते हैं और उस सारे सॉल्यूशन को इक्वल वैल्यू देते हैं, उसे हम लोग डाइवर्जेंस thinking कहते हैं। ऐसा नहीं कि उसी जो चार है उसको मतलब दो को छोड़ देंगे, पहले सभी को इक्वल वैल्यू देंगे, फिर उसके बाद और थोड़ा सोचेंगे, फिर एट लास्ट पे उसको कन्वर्ज कर देंगे, मतलब एक सिंगल वेल एस्टैब्लिश्ड आंसर लाएंगे। ओके, तो देखो perhaps they did not exist ever before and so are novel surprising. Then आपका है देखो नेक्स्ट है eight element of divergent thinking. Divergent thinking कौन कौन से एलिमेंट से बना है, आपके एट एलिमेंट से बना है। यानी कोई पर्सन का अगर divergent thinking है तो उसके पास ये आठ एलिमेंट होंगे ही होंगे। और अगर आप भी अपना divergent thinking को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो ये एट एलिमेंट को इम्प्रूव कर दो, आपका divergent thinking इम्प्रूव हो जाएगा। तो अभी हम लोग जो पढ़े thinking skill, convergent thinking, divergent thinking, ये सारे एक पर्सन में हो सकता है। बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक बच्चा आइदर convergent thinking होगा उसके पास, वरना divergent thinking होगा। ऐसा नहीं होता है।
सभी के में convergent thinking भी होता है, divergent thinking भी होता है, thinking skill भी होता है। देखो ये तीनों एक ही मतलब एक ही चीज़ है, बस उसको दूसरे दूसरे एंगल से हम लोग पढ़ रहे हैं, वरना ये सभी के में है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि किसी में divergent thinking बहुत अच्छे से इंप्रूव हुआ है, किसी के में convergent thinking बहुत अच्छे से इंप्रूव हुआ है, ऐसे उन्नीस बीस हो सकता है। पर ये कभी कंफ्यूज पे मत रहना कि एक लड़का या लड़की का आइदर convergent होगा या फिर divergent होगा, बच्चे यहीं पे ही कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, ये सारा आपके thinking हेडिंग पे ही आते हैं, मतलब सभी के में ये है, बस किसी का थोड़ा ज़्यादा है, किसी का थोड़ा कुछ कम है। ओके, तो अभी अगर अपना अगर divergent thinking को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इस एट एलिमेंट को इम्प्रूव करके आप अपने divergent thinking को इन्हांस कर सकते हैं। तो पहला आपका एलिमेंट है complexity, the capacity to conceptualize difficult idea और मल्टीफेसेटेड आइडिया। मतलब आपके अगर पास अगर कोई आइडिया है, मतलब कोई कॉम्प्लेक्स आइडिया है और उसको आप कॉन्सेप्चुअलाइज कर दे रहे हो, मतलब उसको उसका एक आसान एक हल निकाल दे रहे हो, इसका मतलब है आपके में वो जो कॉम्प्लेक्सिटी जो एलिमेंट है वो बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है। और ये एक divergent thinking पर्सन का ये एक कैरेक्टरिस्टिक्स भी है। ओके, जैसे बहुत बच्चे को अगर आप कोई डिफ़िकल्ट अगर कोई टॉपिक दे दो ना और बोलोगे कि ये खुद ही मतलब समझो, तो वो लोग बहुत मतलब जैसे आप कोई पेज दे दिए, मतलब कोई पे, पेज पे कुछ लिखा हुआ है, कोई कॉम्प्लेक्स मतलब टॉपिक है, तो आप बोलोगे कि ये खुद ही समझो, तो वो लोग क्या करते हैं divergent thinking, मतलब उसको कैसे करके समझेंगे ताकि उसको एक आसान लगे। वो लोग क्या करते हैं एक सिंगल आंसर पे आते हैं। ओके, क्योंकि divergent के बाद क्या होता है आपका convergent भी होता है। पहले तो अपने दिमाग को पर चारों तरफ दौड़ाएंगे, मतलब कैसे करके ये चैप्टर को समझेंगे ताकि एक ईजी लगे। जब भी टीचर को भी कुछ पढ़ाना होता है, अगर कोई कॉम्प्लेक्स के टॉपिक पढ़ाना होता है तो टीचर भी पहले divergent thinking करते हैं, मतलब कैसे करके ये पढ़ाएंगे ताकि बच्चों को ये पूरा ईजी लगे। तो टीचर भी पहले क्या करते हैं, अगर कोई कॉम्प्लेक्स अगर टॉपिक है तो उसको डाइवर्जेंटली थिंक करते हैं, मतलब बहुत तरीके से उसको सोचते हैं कि कौन सा वो ईजी मेथड है जो मैं बच्चों को पढ़ाऊँगा तो बच्चों को वो ईजी लगेगा। फिर वो divergent मतलब जो जो मतलब जो सारा जो आइडिया जो लाए रहते हैं उसको फिर कन्वर्ज कर देते हैं, क्योंकि सारे को तो इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते ना। फिर क्या करते हैं वो सारे आइडिया को एक सिंगल वे निकालते हैं कि उनको ये लगता है कि अगर मैं इस वे से अगर पढ़ाऊँगा तो बच्चों को ये कॉम्प्लेक्स टॉपिक और कॉम्प्लेक्स नहीं लगेगा, बल्कि उसको ईजी लगेगा। पहले वो क्या करते हैं divergent thinking करते हैं, फिर बाद पे एंड पे क्या होता है आपका convergent हो जाता है। ओके, आपका सेकंड एलिमेंट है क्यूरियोसिटी। अगर आप भी अगर अपना divergent thinking को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो आपके में क्यूरियोसिटी होना ही चाहिए। क्यूरियोसिटी का मतलब होता है जिज्ञासा, मतलब जैसे आप क्लास में कुछ पढ़ा रहे हो तो बहुत बच्चे ऐसे होते हैं कि मतलब ऐसे ही मतलब जो टीचर बोले बस ऐसे मुंडी हिला देते हैं, पर ऐसे नहीं करना है आपको। अगर अपना अगर divergent thinking अगर इम्प्रूव करना है तो टीचर जो भी पढ़ा रहे हैं उसके बारे पे अच्छे से समझो, उसके बारे पे और क्वेश्चंस पूछो, प्रोबिंग बिहेवियर मतलब उसके बारे पे और थोड़ा छानबीन करो, learning to get more knowledge और इन्फॉर्मेशन अबाउट समथिंग। अगर कुछ टीचर पढ़ा रहे हैं तो टीचर को बोलो कि उसके रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन आपको बताएं। And of being able to go deeper into idea.
आप ये भी देखे होंगे कि बहुत बच्चे को अगर कुछ पढ़ाओ ना तो उसे और मतलब अंदर जाने के लिए कोशिश करते हैं, मतलब उनको आप जितना भी पढ़ाओगे ना मतलब उनको मतलब उतना उससे वो लोग सेटिस्फाई नहीं होते हैं, मतलब और जानने का उनका मन रहता है। इसका मतलब है उनके में क्यूरियोसिटी है, मतलब सभी चीज़ को जानने का एक जिज्ञासा है। और अगर आप भी अगर अपना divergent thinking को इम्प्रूव करना चाहते हो तो एक मन में एक क्यूरियोसिटी रखो, मतलब टीचर कुछ पढ़ा रहे हैं तो ऐसे ही मत बैठो या मत ऐसे मुंडी हिलाओ, मतलब और जानने की इच्छा करो। देन है आपका एलाबोरेशन। एलाबोरेशन मतलब होता है the skill of adding to an idea, मतलब एक आइडिया को, को जब हम लोग ऐड ऐड करके उसको जब लंबा कर देते हैं, एलाबोरेट का मतलब क्या है, बढ़ा देना। उस या अगर आपके में ये भी एक एबिलिटी है, अगर आप एक, एक आइडिया आपको दे रहा है कोई, तो आप उसको अगर उसके बाद उसके बाद अगर एक ऐड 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 करते जा रहे हो तो उसका मतलब है आपका divergent thinking बहुत अच्छा है। जैसे डिबेट कंपटीशन पे आपको जैसे कोई टॉपिक दे देते हैं, जैसे आपका है वाटर पॉल्यूशन, आपको अगर बोले कि वाटर पॉल्यूशन के बारे में कुछ बोलो, फिर बच्चा उस टाइम क्या करेगा, divergent thinking करेगा कि वाटर पॉल्यूशन कहाँ कहाँ मतलब किस किस की वजह से ही आता है आपका। फिर बच्चा फिर क्या करेगा, पहले वाटर पॉल्यूशन कहाँ कहाँ से आते हैं, मतलब सोर्स ऑफ वाटर पॉल्यूशन क्या है, मतलब वो डाइवर्जेंटली पहले सोचेगा, क्योंकि डाइवर्जेंटली अगर नहीं सोचेगा तो वो ऐड नहीं कर पाएगा, वरना उसको एक ही आंसर मिलेगा। तो वो पहले डाइवर्जेंटली थिंक करेगा कि क्या क्या उसके आंसर हो सकते हैं। तो वो पहले सोचेगा कि वाटर पॉल्यूशन इंडस्ट्री से भी आते हैं, तो वो पहले टीचर को बोलेगा कि जो इंडस्ट्री जो होता है ना, जो उसका जो मैला कचरा जो होता है, तो इंडस्ट्री वाले क्या करते हैं, जो साइड पे जो रिवर होता है या जो तालाब होता है उसी पे रिलीज़ कर देते हैं, तो साइड पे जो तालाब या रिवर होता है वो वाला गंदा हो जाता है और उसी से वाटर पॉल्यूशन होता है। तो पहले वो क्या करेगा, वो इंडस्ट्री वाला आइडिया बोल देगा। फिर उसके में एक और एक आइडिया आ जाएगा कि जो तालाब होता है, अगर बहुत सारे ऐसे तालाब हैं जहाँ पे लोग अपने भेड़ बकरियों को नहला देते हैं, तो वो वाला पानी गंदा हो जाता है, तो वो फिर क्या करेगा, वो वाला आइडिया बोल देगा कि ऐसे जो तालाब पे जो, जो ऐसे भेड़ बकरियों को जैसे नहला देते हैं वो नहीं करना चाहिए, ओके, उनका एक सेपरेट होना चाहिए ताकि वाटर पॉल्यूशन सारा ना हो। फिर वो क्या करेगा, फिर जो दूसरा कुछ अगर चीज़ है, मतलब जैसे डोमेस्टिक वेस्ट है, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपना घर का डोमेस्टिक वेस्ट भी बहुत लोग क्या करते हैं, अगर साइड पर आपका कोई तालाब है तो वहीं पे डाल देते हैं, तो वो ये भी नहीं होना चाहिए। तो यहीं पे देखो बच्चा क्या कर रहा है, एक इन्फॉर्मेशन के बाद ऐड ऐड करता जा रहा है, मतलब उसको फैला रहा है, मतलब उसको एलाबोरेट कर रहा है। अगर आपके में अगर वो एलाबोरेट भी अगर कैपेसिटी है, इसका मतलब है आपका divergent thinking बहुत ही अच्छी तरह से इम्प्रूव हुआ है। देन आपका है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी का फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है, मतलब आपको ये देखना है कि कहाँ कहाँ से आप वो आइडिया सारा ले ला रहे हो। ऐसा तो नहीं है ना कि मतलब कहीं से भी ले आओगे, मतलब वो जो प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन आप निकाले वो कहाँ कहाँ से लाए हो, ये आपका है फ्लेक्सिबिलिटी। ओके, आपका है फ्लुएंसी, मतलब इसका मतलब है नंबर ऑफ सॉल्यूशंस, मतलब आपका, आपको जो प्रॉब्लम दिया गया है आप उसका कितना सॉल्यूशन निकाले हो। अगर आप एक प्रॉब्लम का कोई बच्चा अगर तीन सॉल्यूशन निकाला है और कोई बच्चा कोई प्रॉब्लम का पाँच सॉल्यूशन निकाला है, इसका मतलब है इसके में ये जो फ्लुएंसी एलिमेंट है वो बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है। इसका मतलब ये नहीं कि आप बस नंबर बढ़ाने के लिए जो तो सॉल्यूशन निकालो, जो भी सॉल्यूशन निकाले रहे हो वो ओरिजिनल होना चाहिए और वो एक्यूरेट होना चाहिए, मतलब उस सॉल्यूशन को आप इम्प्लीमेंट कर पाओ। ऐसा नहीं कि जो तो आप सॉल्यूशन दोगे बस नंबर बढ़ाने के लिए, ओके। तो अगर किसी बच्चा अगर बहुत सारा अगर सॉल्यूशन निकाल पा रहा है, उसका मतलब है उसके में जो फ्लुएंसी एलिमेंट है divergent thinking का वो बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है। देन है आपका इमेजिनेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपना, अपना अगर divergent thinking को इन्हांस करना चाहते हो तो आपको थोड़ा इमेजिन भी करना पड़ेगा। तो देखो जैसे, अ, आपका जो मोबाइल जो इन्वेंट हुआ, आपका जो टीवी इन्वेंट हुआ, जितने भी नए नए जो टेक्नोलॉजी जो इन्वेंट हो रहे हैं या फिर डिस्कवर हो रहे हैं, वो किसी ना किसी ने इमेजिन ही किया था। मतलब, अ, जो पहले फ़ोन जो जिसने डिस्कवर किया था वो पहले ये सोचा होगा, मतलब वो साइंटिस्ट पहले ये सोचे होंगे कि, अ, क्या ऐसे हो सकता है कि हम लोग अपने घर पे बैठ के चार सौ या पाँच सौ किलोमीटर के दूर से के लड़के या लड़की से हम लोग बात कर सकते हैं। तो पहले ये सोचे होंगे, उसके बाद ही वो टीवी सॉरी फ़ोन का इन्वेंट कर पाए। तो हमारे में एक इमेजिनेशन मतलब सपना देखना भी का भी एक एबिलिटी होना चाहिए। सपना देखने का मतलब ये नहीं होता कि बस आंख बंद कर के सपना देखो, खुला करके, आंख खुला करके सपना देखो ताकि वो सच हो, ओके। इसलिए तो लोग बोलते हैं कि आंख बंद करके सपना मत देखो, आंख खुला करके सपना देखो ताकि वो सच होगा। और to think, to see, see और to conceptualize novel product और आइडिया। देन है originality, the skill of coming up with fresh, unique, extremely different और कम्प्लीटली न्यू प्रोडक्ट और आइडिया। अगर आपके में कोई अगर प्रॉब्लम आपको अगर दिया जा रहा है तो उसका सॉल्यूशन आप एक मतलब एक यूनिक उसका एक आंसर निकाल रहे हो जो सभी के सॉल्यूशन से डिफरेंट है, एक्सट्रीमली डिफरेंट और कम्प्लीटली न्यू प्रोडक्ट और आइडिया। मतलब जब, अ, एक कोई बच्चा कोई एक्सट्रीमली मतलब डिफरेंट या कोई यूनिक अगर आइडिया अगर निकाल रहा है, उसका मतलब है उसके में जो ओरिजिनलिटी जो एलिमेंट है वो बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है। तो हमेशा जब भी आप divergent thinking कर रहे हो तो एक यूनिक आइडिया निकालो, मतलब एक यूनिक सॉल्यूशन निकालो। देन है आपका रिस्क टेकिंग, मतलब आप अगर अपना अगर divergent thinking को इम्प्रूव करना चाहते हो तो थोड़ा रिस्क लेने का थोड़ा साहस करो, मतलब the readiness to be courageous, थोड़े साहसी बनो, डेयरिंग एक कैरेक्टर आपके में होना चाहिए, एडवेंचरसम आपके में एक एडवेंचर का भी क्वालिटी होना चाहिए, तभी आप divergent thinking कर पाओगे, ओके। टेक रिस्क और experiment with new things so as to stand apart. अगर आप अपने मतलब वो भीड़ से अगर अलग दिखना चाहते हो तो थोड़ा साहसी भी बनो, ओके।
Divergent thinking has been notice in people with personality character, ये वाला हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं, ये वाला फिर आप एट द एंड पे ये वाला लिख लेना। मतलब divergent thinking अगर, अ, जानना चाहते हो कि कौन से पर्सन पे है या नहीं, तो आप कैसे पहचानोगे, मतलब उनका पर्सनालिटी कैसे होगा। और जो भी जिसका भी divergent thinking बहुत ही अच्छी तरह से डेवलप हुआ है, उनके पर्सनालिटी में एक क्यूरोसिटी होगा, मतलब सभी चीज़ को जानने का एक जिज्ञासा होगा, परसिस्टेंस मतलब मन में एक दृढ़ होगा। देन है रेडीनेस टू टेक रिस्क, मतलब वो लोग रिस्क लेने पे उनका मन होगा, ऐसा नहीं कि वो लोग डर के मारे वो कर रहे होंगे, मतलब उनके में एक साहस होगा कि हाँ चलो रिस्क लेंगे। ओके, सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो देखो cognitive लर्निंग हम लोग पढ़े, फिर हम लोग पढ़े thinking skill पढ़े, convergent और थिंक divergent thinking दोनों ही ऑपोजिट हैं, तो ये थोड़ा देख लेना। ओके, सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.